यदि आप एक startup, नया business या एग्जिस्टिंग business के एक्सपेंशन के लिए फंड या loan लेने के बारे में सोच रहे हैं तो ये video आपके लिए है। अब प्रश्न ये उठता है कि आप बैंक में जाएं और बैंक आपको loan देने के लिए तैयार हो जाए, उसके लिए ऐसा क्या करना होगा। बैंक से loan लेने के लिए तीन अलग-अलग क्राइटेरिया हैं। सबसे पहला क्राइटेरिया है loan on behalf of past performance. आपने अपने पिछले business की परफॉर्मेंस के आधार पर loan के लिए अप्लाई किया है। दूसरा जो क्राइटेरिया है वो है loan on behalf of past performance and future projection. और तीसरा जो क्राइटेरिया है वो है loan on behalf of future projection without any past performance. अब प्रश्न ये उठता है कि इन तीनों क्राइटेरिया में से कौन सा ऐसा क्राइटेरिया है जिसमें loan मिलने की संभावना सबसे अधिक होती है, तो वो क्राइटेरिया है loan on behalf of past performance. यदि आपने बैंक से loan लेने का मन बना लिया है तो मैं आपको बताने जा रहा हूं वो कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जिन पर आपको ध्यान रखना है, जिन चीज़ों को आपको फॉलो करना है ताकि आपको बैंक loan देने के लिए तैयार हो जाए और बार-बार आपको बैंक के चक्कर ना काटने पड़े। So the first and most important thing that is purpose of loan. आपके loan का उद्देश्य क्या है ये क्लियरली डिफाइंड होना चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि आपका पर्पस डाउटफुल हो। यदि आपका पर्पस डाउटफुल होगा तो बैंक loan देने के लिए तैयार नहीं होगा। And the next that is full proof business plan. आपका business प्लान फुल प्रूफ होना चाहिए, मतलब वहां पर आप कितना रिवेन्यू जनरेट करेंगे, कितना टर्नओवर आपका होगा, रेशियो ऑफ प्रॉफिटेबिलिटी क्या होगी और उतने प्रॉफिट के बाद उसकी ऑपरेटिंग कॉस्ट क्या होगी और आप किस तरह से उस प्रोजेक्शन में ये शो करेंगे कि आप बैंक की ई एम आईज आसानी से पे कर सकें। जब आप बैंक के लिए अप्लाई करते हैं तो आपके पास एग्जिस्टिंग business के लाइसेंसिंग और डॉक्यूमेंटेशन प्रॉपर होने चाहिए। आपको ये पता होना चाहिए कि उस पर्टिकुलर business में किस तरह की गवर्नमेंट फॉर्मेलिटीज़ और किस तरह के लाइसेंस की रिक्वायरमेंट्स हैं, वो सारे आपके पास होने चाहिए। साथ ही साथ आपके डॉक्यूमेंट्स सिस्टमेटिक ऑर्गेनाइज्ड होने चाहिए, मतलब like your personal document as well as your company, your firm, your organisations documents. जब डॉक्यूमेंट्स आपके प्रॉपर होंगे तो उसके बाद जो महत्वपूर्ण बात है वो है डिजायर्ड loan अमाउंट, कि आप बैंक से कितने loan के लिए अप्लाई कर रहे हैं, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। और ये इस बात पर निर्भर करता है कि बैंक ये चेक करता है कि क्या जितना loan आप डिजायर कर रहे हैं उतना loan रीपे करने में आप सक्षम होंगे यदि आपका प्रोजेक्ट आपके बताए हुए मेथड के अनुसार हिट हो जाता है तो।
अब महत्वपूर्ण बात यह है कि जब आप बैंक में loan के लिए अप्लाई करें तो उससे पहले आपको क्या-क्या सावधानियां बरतनी है या किन चीज़ों की तैयारी करनी है। उनमें सबसे पहली महत्वपूर्ण चीज़ है आपका क्रेडिट स्कोर। आपका पर्सनल क्रेडिट स्कोर, आपकी कंपनी का क्रेडिट स्कोर आपको चेक करना है और उसको मेंटेन करना है, क्योंकि बैंक भी जो loan पास करता है वो क्रेडिट स्कोर के आधार पर ही करता है। एक बात का ध्यान रखिएगा, do not apply for multiple loan. कई बार आपके डॉक्यूमेंट्स के आधार पर आपकी एलिजिबिलिटी ऑफ loan कम होती है, लेकिन आपको पैसे की ज़्यादा आवश्यकता होती है। उदाहरण के लिए आपको 50 लाख रुपए की आवश्यकता है, लेकिन आपके डॉक्यूमेंट्स के आधार पर बैंक केवल 10 लाख देने के लिए तैयार है। तो ऐसे में आप मल्टीपल बैंक्स में loan के लिए अप्लाई ना करें, वो आपकी क्रेडिबिलिटी को डाउन करता है। And if you are existing businessman, keep your business accounts updated. Most of the time एक प्रॉब्लम रहती है कि लोग अपने business के अकाउंट्स को हमेशा प्रॉपरली अपडेट नहीं रखते। आपको हमेशा अपने अकाउंट को अपडेट रखना चाहिए ताकि किसी भी समय पर किसी भी डॉक्यूमेंट की आवश्यकता हो तो वो इंस्टेंट आपके पास अवेलेबल हो। बहुत सारे लोग अपना जीएसटी रिटर्न ठीक समय पर फाइल नहीं करते, अपने बैंक अकाउंट्स को मेंटेन नहीं करते, अपने कैश बुक को मेंटेन नहीं करते, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को मेंटेन नहीं करते। तो जब आप अपने सारे डॉक्यूमेंट्स को प्रॉपरली मेंटेन करते हैं तो आवश्यकता के अनुसार हर डॉक्यूमेंट आपके पास अवेलेबल रहता है। इसीलिए अपने डॉक्यूमेंट्स को हमेशा अपडेट रखें। If you are making any kind of projection to get the loan, आपको ज़रूरत है अपने वेंडर्स के लिस्ट को प्रॉपरली मेंटेन करने का। आपके बेस्ट वेंडर्स की लिस्ट बैंक आपसे मांगता है, क्योंकि बैंक जब भी आपको आपके प्रोजेक्ट पर फंडिंग करता है या loan देता है तो वो ये चेक करता है कि किस तरह के वेंडर्स से आप मटेरियल परचेज करेंगे। उनकी क्रेडिबिलिटी के आधार पर भी आपके loan का पास होना निर्भर करता है। इसीलिए केवल उन वेंडर्स की लिस्ट बैंक को सबमिट करें जिनके साथ आपके business रिलेशन, बैंकिंग ट्रांजैक्शन बहुत अच्छी है। जहां पर business एग्जिस्टिंग होता है वहां पर एज ऑफ business भी बहुत अधिक मैटर करता है। यदि आपका business 6 महीने से लेकर 2 साल तक की एज का हो गया है तो आपके loan के मिलने की संभावनाएं कई गुना ज़्यादा होती हैं। लेकिन ये बात उन लोगों पर लागू नहीं होती जो startups हैं। Startups के केस में आपका business का प्रोजेक्शन प्लान फुल प्रूफ होना चाहिए, वहां पर आपके business का प्रोजेक्ट प्रॉपरली डिज़ाइन होना चाहिए, तभी उसके फ्यूचर प्रोजेक्शन पर बैंक loan देने के लिए तैयार होता है। मैं उन सभी startup से एक बात कहना चाहता हूं जो अपने startup को एस्टेब्लिश करने के लिए loan के लिए अप्लाई कर रहे हैं। जब भी आप अपने business का प्रोजेक्शन या startup का प्रपोजल डिज़ाइन करें तो वो किसी प्रोफेशनल या मेंटोर के साथ मिलकर बनाएं ताकि आपके rejection के चांसेस कम हो जाएं। क्योंकि एक बार यदि आपका प्रपोजल रिजेक्ट होता है तो समझ लीजिए आपका क्रेडिट स्कोर भी डाउन होता है। फ्रेंड्स, आप लोगों के लिए मैंने डेवलप किया है ROPE, result oriented programme for entrepreneur. इस प्रोग्राम को आप अपने घर बैठे मोबाइल, लैपटॉप, कंप्यूटर, टैबलेट के माध्यम से अटेंड कर सकते हैं। इसकी सारी की सारी जानकारी हमने इस video में दी हुई है, जिसका लिंक आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं।
रजिस्ट्रेशन क्लोज होने से पहले, जी हाँ, रजिस्ट्रेशन क्लोज होने से पहले अपना एनरोलमेंट करा लें ताकि आप अपने जीवन में सफलता की ओर हमेशा अग्रसर रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।